कहीं और जाने का और किसी और विषय पर सोचने का सवाल ही नहीं उठता। यूपी में नहीं बल्कि पूरे इंडिया में सबसे ज़्यादा एक संभावनाओं वाले चेहरे हैं और पिछड़ा वर्ग के लिए एक प्रगतिशील नेता हैं। हम जिस प्रकार से समाजवादी पार्टी के साथ 2022 में साथ आए तो उसके बाद लगातार हम लोगों ने बेहतर परफॉर्म किया है और हम लोगों ने जो 2022 के रिजल्ट्स देखे, भले हम सरकार ना बना पाए लेकिन 12% वोट ज़्यादा लिया है, लोगों को संतुष्ट किया है अपनी सोच और विचारधारा से।
उत्तर प्रदेश की सियासत में इस वक्त काफी उथल पुथल मची हुई है। समाजवादी पार्टी कुनबे के कई नेता बीजेपी में आए। इस बीच चर्चा ये चली कि इस घटक दल के साथ में और भी जो लोग हैं उनकी भी आवाजाही हो सकती है, लेकिन सबके बीच में एक नाम आ रहा था पल्लवी पटेल का, जो कि सिराथू से विधायक हैं, समाजवादी पार्टी की सहयोगी दल हैं, हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं। पल्लवी जी, लगातार चर्चा एक बहुत तेज चल रही थी कि आप तक भी एक सूचना पहुंची है, क्या उस सूचना में कोई सच्चाई है? क्या एनडीए या बीजेपी को लेकर के आपके को कोई अप्रोच किया गया है या आपको लगता है कि वहां कुछ हो सकता है आपके एक सहयोगी के तौर पे?
देखिए, हम 2022 में समाजवादी पार्टी के साथ गठबंधन में आए और अभी तक हमारे रिश्ते मुद्दों के आधार पर व्यक्तिगत तौर पर बहुत ही मधुर हैं और हम लोग 2024 की तैयारी में लगे हुए हैं। और ऐसे में बीच में ये खबर कहाँ आती है, कहाँ से आती है, मुझे इसका अंदाज़ा तो नहीं, लेकिन ये ज़रूर कह सकती हूँ कि हम अभी अखिलेश जी सिर्फ यूपी में नहीं बल्कि पूरे इंडिया में सबसे ज़्यादा एक संभावनाओं वाले चेहरे हैं और पिछड़ा वर्ग के लिए एक प्रगतिशील नेता हैं। और ऐसे में जो सम्मान, जो एक सहयोग हमें हर स्तर पे मिलता रहा है समाजवादी पार्टी के साथ, उसके साथ हम बहुत अच्छे से बेहतर तरीके से अपने मुद्दों को लेकर के आगे बढ़ पा रहे हैं। तो कहीं और जाने का और किसी और विषय पे सोचने का सवाल ही नहीं उठता।
मतलब सीधे तरीके से ना है, कोई स्कोप नहीं है।
हाँ, बड़ा वाला ना है।
चर्चा इस तेज हो गई, पूजा पाल को लेकर के चर्चा चल रही थी कि वो आएंगी, आ, इसके अलावा इंद्रजीत जी को भी लेकर के बड़े सवाल हो रहे थे और कुछ नेताओं ने दामन थामा भी है। ये उठापटक, ये खींचातानी क्यों हो रही है?
देखिए, चुनावी दौर है और आना जाना लोगों का चलता रहता है, लेकिन जब संगठन और विचारधारा की बात होती है तो सबसे महत्वपूर्ण हो जाता है कि आपके संगठन की विचारधारा को सम्मान कहाँ मिल रहा है। और हम जिस प्रकार से समाजवादी पार्टी के साथ 2022 में साथ आए तो उसके बाद लगातार हम लोगों ने बेहतर परफॉर्म किया है और हम लोगों ने जो 2022 के रिजल्ट्स देखे, भले हम सरकार ना बना पाए लेकिन 12% वोट ज़्यादा लिया है, लोगों को संतुष्ट किया है अपनी सोच और विचारधारा से।
आपने तो उप मुख्यमंत्री को हराया उनकी सीट पे,
तो वो भी कहीं ना कहीं उस विचारधारा के साथ जनता ने हमसे कनेक्ट किया, जनता ने हमारा साथ दिया। उसके लिए मैं तहे दिल से सिराथू की जनता का शुक्रिया हमेशा अदा करती हूँ और लगातार और बेहतर करने का प्रयास करेंगे।
आपके जीजा जी और दीदी की तरफ से भी बातें चल रही हैं कि उन्होंने एक बयान दिया है कि अगर आप आ जाएंगी तो सौ और जुड़ जाएंगे। लगता नहीं आपको कि अब समय आ गया है कुछ चीजों को भुला करके क्या एक साथ आया जा सकता है?
इतने निचले स्तर की राजनीति मैं नहीं करती। डूबते हुए जहाज की सवारी कौन करता है?
मैं जहां हूं बहुत खुश हूं।
ये क्यों हो रहा है? आपको क्या लगता है ये पोचिंग का एक दौर चल रहा है? आपको लग रहा है कि क्या बीजेपी टारगेट कर रही है इन नेताओं को, या एक लड़ाई है क्षेत्रीय वर्चस्व को लेकर के? एकाएक ये चीजें बढ़ी क्यों रही हैं? क्योंकि दारा सिंह चौहान के आने से पहले ओपी राजभर, जिन्होंने आपको अच्छा खासा एक मैंडेट दिलाया, वो एनडीए के गठबंधन में शामिल हो जाते हैं। ये सब चीजें क्यों हो रही हैं?
देखिए, चुनाव में हर पार्टी की अपनी एक रणनीति होती है, हर पार्टी का अपना एक विजन होता है। कौन किसका दामन थामेगा ये तो हमेशा ही चलता रहता है, लेकिन अगर आपका मिशन बड़ा है तो आप जिस तरफ हैं और उस मिशन को उस तरफ बढ़ा रहे हैं तो बहुत बेहतर है। और मुझे ऐसा लगता है कि अखिलेश जी की पार्टी, समाजवादी पार्टी, जो हमारे गठबंधन में बड़े भाई के रूप में है, उनके नेतृत्व में उनके साथ हम लोग बहुत ही ज़्यादा बेहतर परफॉर्म कर रहे हैं और वो उत्तर प्रदेश ही नहीं बल्कि पूरे देश का एक बहुत ही संभावना वाला चेहरा है।
चर्चा इसलिए भी तेज होगी क्योंकि आप मुख्यमंत्री से मुलाकात करती हैं 28 तारीख को। मुलाकात क्यों हुई थी, क्या मायने थे उसके?
देखिए, मैं एक जनप्रतिनिधि हूँ और माननीय महंत योगी जी जो हैं वो एक हमारे सूबे के मुख्यमंत्री हैं, तो मेरे क्षेत्र में यदि कोई भी दिक्कत है तो उसको लेकर के मैं उनके पास हमेशा जा सकती हूँ। और मुख्यमंत्री होने के नाते और मुझे एक जनप्रतिनिधि का जो सम्मान मिलना चाहिए वो हमेशा मिला है। मैंने अपने क्षेत्र की समस्याओं को उनसे डिस्कस किया है और इस बार भी मेरे क्षेत्र में कमंगलपुर को लेके, कमालपुर को लेकर के दो बड़ी घटनाएं हुई जिसमें मुझे ऐसा लगा कि लोकल प्रशासन का सहयोग मुझे नहीं मिला, तो मुझे लगा कि अगर मैं मुख्यमंत्री जी से इस विषय में बात करूंगी तो ज़्यादा बेहतर होगा मेरे क्षेत्र के लिए।
कल अखिलेश ने एक ट्वीट भी किया था कि पीडीए वर्सेस एनडीए होगा, इंडिया कहाँ रह गया? इंडिया को लेकर के कई विरोधाभासी बयान भी विपक्षी खेमे से आए। आपको लग रहा है कि उत्तर प्रदेश में लड़ाई पीडीए वर्सेस एनडीए है, इंडिया टिक पाएगा यहाँ?
देखिए, हम 15% लोगों में से तो हैं नहीं, हम इस देश के 85% लोगों में से हैं। हम बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को मानने वालों में से हैं और हमारे लिए बाबा साहब ने जो कहा वो अंतिम शब्द है और उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन के प्रियम्बल में मेंशन किया है इंडिया that is Bharat. तो इस इंडिया के 150 करोड़ लोग में से हम भी हैं। तो हम जो है दलित हैं, पिछड़ा हैं, दबे कुचले हैं, तो हमारी लड़ाई तो हमारे उत्थान के लिए, विकास के लिए है, तो वो शब्द हमारे लिए अंतिम है। तो ये लड़ाई इंडिया की तो हुई।
तो इस इंडिया की लड़ाई में अपना दल कमेरावादी अपने आप को कहाँ देख रहा है? आपको लगता है सीट शेयरिंग को लेकर के, पार्टिसिपेशन को लेकर के, क्योंकि अगर इंडिया का ये गठबंधन है तो कांग्रेस आपके साथ है, अपनी भूमिका कहाँ देखते हैं और वो बातचीत कहाँ तक पहुंच पाई है?
देखिए, सीटों की संख्या क्या होगी, हम आगे जाकर के क्या रणनीति लेंगे, कैसे कैंपेन चलाएंगे, ये तो 26 दलों के जो शीर्ष नेतृत्व हैं वो बैठ के डिसाइड करेंगे। लेकिन एक कार्यकर्ता होने के नाते मेरी जिम्मेदारी ये होगी कि मेरा शीर्ष नेतृत्व मुझे जो भी इंडिकेट करेगा, जो भी निर्देश करेगा, वो जनता के बीच में ले जा करके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को सहमत करके अपने पक्ष में लेके आना है।
और आने वाले दिनों में क्या ये जो आने जाने का दौर है समाजवादी पार्टी में और चलेगा, या लगता है आपको कि ठहराव आने वाला है?
देखिए, मुझे ऐसा लगता है कि ठहराव ऑलरेडी है।
बहुत ठहराव है और कभी-कभी बातें होती हैं जो उछाली जाती हैं, तो बातें उछलती रहेंगी और उसमें लोगों का ये भी आता रहेगा कि मैं हूँ या नहीं हूँ।
चलिए, बिल्कुल साफ तौर पर तमाम सवालों के जवाब दिए और सीधे तौर पर इस बात को नकारा है कि एनडीए और बीजेपी को लेकर के कोई भी संभावना पल्लवी पटेल के खाते से नहीं है। आने वाले समय में इस पर रोक भी लगेगी और इसके साथ ही साथ उन्होंने इंडिया और एनडीए वर्सेस पीडीए को लेकर के जिस ट्रैक पर विपक्ष चल रहा है उसी पर आगे चलने की बात कही है। लखनऊ से कैमरामैन संजय सिंह के साथ अभिषेक मिश्रा, UP Tak.